ये आज इसके वर्ष फल पे जो कि अड़तीसवां साल चल रहा है, इस पर कुछ बात करते हैं। इस टेबे में अड़तीसवां साल यानी कि शनि का पीरियड, शनि का समय चल रहा है, छत्तीस से शुरू हो चुका है। अब इसमें शनि के हालात को जांचने की कोशिश करिए। शनि जो जन्म समय की कंडीशन थी बुध तीन, अड़तीस साल में भी बुध तीन ही आया है। शनि ग्यारह था, शनि ग्यारहवें ही घर में आया है, इस बात को समझिए। यानी कि वही के वही हालात बन रहे हैं जो जन्म समय के थे। और दूसरी बात है, शनि ग्यारहवें के समय बुध एक्टिव होता है, वो भी है, इसको समझिए। तो ये हालात जो बता रहे हैं कि ये समय उचित नहीं है, ऐसे समझ लीजिए। साथ ही राहु सूरज के साथ एक बहुत ज्यादा मंदा योग होता है, इसको भी मत भूलिए, और वो भी आठवें घर में। समस्या इसमें आठवें घर की वजह से ज्यादा है, सूरज। और एक बात ध्यान करिए, छठे घर में शुक्र है, आठवां मंदा है, बारहवां लेकिन मंदा नहीं है। जो शुक्र की एक कंडीशन है ना, वो यहाँ अच्छे वाली लागू नहीं हो रही है इस तरीके से। ये भी एक प्रॉब्लम है। अगर बारहवां घर भी मंदे हालात का होता तो ज्यादा बेहतर होता, इनके जीवन में शुक्र बहुत कुछ फायदे दे देता। शुक्र छठे घर में हो तो मंगल की मदद अभी भी देंगे इस टेबे में, लेकिन मंगल और शुक्र का दुश्मनी भरा संबंध बना हुआ है, टक्कर का, इसको समझ। अब एक और बड़ी बात, मंगल नौवें घर में हो, बुध को छोड़ के सभी ग्रहों की बुराइयों को भी रोक देता है। अब इस टेबे में आप लोग गौर करेंगे, क्या इस टेबे में ऐसा संभव है कि मंगल दूसरे सभी ग्रहों की बुराइयों को रोक सकता है? नहीं है संभव, क्योंकि मंगल बुध के साथ अटैच कर गया है, बुध की दृष्टि में मंगल आ गया है। खाना नंबर तीन से खाना नंबर नौ का मंगल तीन से बुध देख रहा है। अब ये पॉइंट और देखिए, बुध और मंगल मिले, बुध मंगल बनावटी क्या बनता है? शनिचर। शनिचर पहले ही मंदा, और शनिचर का स्वभाव कैसा होता है आप सभी को पता होगा, किस ग्रह के अनुसार जाएगा। ये भी एक बुराई बड़े स्तर पे उत्पन्न कर रहा है। और बुध की जो टक्कर जन्म समय में केतु को थी वो इस वर्षफल में भी है। ऐसे समय कई सारी बुध तीन जन्म के समय भी एक्टिव था, बुध खाना नंबर तीन का साल में इस वर्षफल में भी एक्टिव है। शनि ग्यारह का वहां भी मंदा था, उन्हीं हालात में वो भी मंदा है। सूरज राहु आठ में भरपूर बुराई दे रहे हैं। ऐसे खाना नंबर एक के गुरु चंद्र की टक्कर, ये टक्कर बड़ी भारी बुराई करती है। आप में से कुछ ना पता हो तो मैं पहले थोड़े से सूत्र इस टक्कर पे खोल देता हूं और बाद में फिर विस्तार से बोलूंगा। दोस्तों, जब किसी जन्म कुंडली में बृहस्पति खाना नंबर एक में हो और राहु आठ या ग्यारह में हो, इसमें आठ में है, राहु आठ में घर का है, आप देख रहे हैं, ये समय पिता के लिए बहुत ज्यादा खराब होता है। वो एक अलग मैटर है कि <clears throat> इनके पिता के सुख पहले से नहीं है। इसमें पिता के साथ हार्ट अटैक, पिता के पाँव में दिक्कत, मतलब बहुत सारी दिक्कतें होती हैं जब भी बृहस्पति एक राहु आठ या ग्यारह में हो। तो इसमें आठ में है राहु, पिता के लिए बड़ा कष्टदायक होता है, लेकिन पिता नहीं है तो बात खत्म हो गई। इस पॉइंट को समझिए। शनिचर ग्यारह में, जैसे मैं इस टेबल से अलग थोड़ा उदाहरण दूंगा, इसको समझिए। जैसे कि राहु खाना नंबर चार में आता है किसी की जन्म कुंडली, तो उसके यहाँ छत के ऊपर काम कराने के हालात अपने आप पैदा होते हैं, या टॉयलेट में अपने आप ऐसे हालात क्रिएट हो जाते हैं अकस्मात, उस व्यक्ति को पता भी नहीं होता, और वो राहु वैसे ही बिगड़ के लठ लेके जातक के पीछे पड़ जाता है। उसी प्रकार से शनि खाना नंबर ग्यारह में आए, उस परिवार के मेन गेट, दरवाजा, मुख्य द्वार, उसमें अक्सर समस्याएं आ जाती हैं।
बंदा उसको बदल दे, वो दिक्कतें प्रगाढ़ रूप ले लेती हैं, बुराई की तरफ बहुत ज्यादा चल देती हैं। इस तरीके से शनि जब भी ग्यारह में हो या ग्यारह में आए, इस हिदायत को भी राहु चार या राहु आठ की तरह ही नोट कर लीजिए। मकान का दरवाजा बदलवाना नहीं है, और मैं तो कहता हूं भैया रिपेयर भी मत करवाइए, जबकि वो भी मंदा असर ही होगा, ये भी सच्चाई है। लेकिन जब शनि ग्यारहवें से निकल जाए, जब उसको बड़े अच्छे तरीके से ठीक करवा लीजिए। इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करिए। <clears throat> बुध तीन कहता है बहन बुआ मासी के लिए मैं बुरा असर दूंगा, जातक व्यापार करेगा तब भी मैं बुरा असर दूंगा, ये भी एक बुराई। अब इसमें आप लोग देख रहे हैं बड़ी अच्छी कंडीशन है कि बृहस्पति खाना नंबर एक में बैठा है, चंद्र भी एक में बैठा है, इन दोनों की अपनी हिदायतें तो काम करेंगी नो डाउट। लेकिन बृहस्पति जब भी एक में बैठा हो और बुध अच्छा ना हो तो भी बृहस्पति का नेक असर नहीं मिलता है। इस बात को नोट कर लीजिए। इस विषय पे भी मैं कभी किसी से चर्चा सुनता नहीं। बृहस्पति जब भी खाना नंबर एक में हो और उसी जातक का बुध अच्छा ना हो तब भी बृहस्पति के नेक फल नहीं मिलते हैं। और दूसरा यहाँ तो एक कारण है कि शुक्र की भी टक्कर है खाना नंबर एक पे, जबकि बृहस्पति खाना नंबर एक से या चंद्र एक से शुक्र छह को मदद देंगे, ये भी एक सच है, लेकिन टक्कर तो टक्कर है। स्टेवे की बुराइयां खोल रहा हूं, समझिए। वर्षफल की बुध तीन में है और एक्टिव भी है तो बृहस्पति अच्छा नहीं होगा। सात तो दूसरी बचाओ बृहस्पति के हो रहे हैं कि खाना नंबर दो पांच नौ बारह में बृहस्पति के दुश्मन हो तो वो तो दो भी खाली है, पांच भी खाली है, नौ में मंगल है, कोई समस्या नहीं है, बारह खाली है, एक तरीके से बृहस्पति का बचाव हो गया। लेकिन अब समस्या ये है कि बृहस्पति चंद्र बहुत ज्यादा तो देंगे नहीं एक में बैठ के, लेकिन सातवां घर खाली है, जो देना भी चाहे वो भी नहीं दे सकते, क्या किया जाए? बृहस्पति चंद्र मुश्तरका है, हौलदारी डाली जाए। सातवां घर खाली है, गौ सेवा करी जाए, इससे थोड़े हालात सुधर जाएंगे। लेकिन जब आप गौर करेंगे, सूरज खाना नंबर आठ में है, सफेद गाय, शुक्र छह में है, सूरज से भी उसका कलेश चल रहा है, राहु से भी चल रहा है, क्योंकि कंडीशन के हिसाब से अब ये ना लल्लू करे कवलियां वाला भी साबित नहीं हो रहा है, मतलब कि अच्छा हालात का शुक्र है नहीं। ये तो छठे और आठवें घर में पाताल में लहरें उठ रही हैं, ये दिक्कत करेंगी।
इससे ये भी समस्याएं क्रिएट हो रही हैं। छठे और आठवें घर में इस वर्षफल में बहुत ज्यादा बुराई है। शुक्र पे दिक्कत, यानी कि साथी पे, जीवन साथी पे, अपनी स्किन में भी ये दिक्कत दे सकते हैं, फिजिकली तौर पे भी कोई ना कोई दिक्कत परेशानी देने के हालात बनते हैं, ऐसे समझ लीजिए। अब एक और यहाँ पे समस्या बड़ी है जो इन जा, इस जातक के ऊपर साबित होती है, जो कि इनके लिए एक सावधानी के तौर पे मैं बोलूंगा। मैं क्योंकि वर्षफल है तो उपाय और सावधानियां भी हाथ के हाथ ही बोलना शुरू कर देता हूं। इसी टेवे में बृहस्पति खाना नंबर एक, जैसे मैंने अभी राहु की कंडीशन बताई थी कि राहु आठ या ग्यारह, इसी तरीके से एक और कंडीशन अप्लाई होती है बृहस्पति एक के समय कि आठवें घर में या ग्यारहवें घर में बुध, शुक्र या राहु में से कोई भी हो। राहु से हम बाहर निकलते हैं, इसमें बुध और शुक्र आठ या ग्यारह में तो नहीं है, लेकिन राहु है। लेकिन इस टेवे से थोड़ा अलग जाके हटके भी सोचिए, अगर बुध और शुक्र और राहु में से कोई भी एक एक करके या दो दो करके या तीनों इकट्ठे होके आठ और ग्यारह में बैठ जाएं तो इसमें राहु बैठा हुआ है, तो इस जातक के स्वभाव में, अभी इनका मई का ही जन्मदिन है तो अभी तो शुरुआत है, लेकिन आने वाले समय में इनकी एक आदत में परिवर्तन होगा, इस बात को समझिएगा, और वो आदत बुराई की तरफ ले जाएगी। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए बुरा बुरा सोचने लगता है। मैं दोबारा बोल देता हूं, बृहस्पति एक, आठ और ग्यारह में राहु, बुध या शुक्र में से कोई भी एक, दो या तीनों हो, यहाँ पे राहु आठ में हो, इसलिए ये एक हिदायत मैं इनको दे रहा हूं, और ये हिदायत नहीं, इसको उपाय का भी बाप मान के चलिएगा। मैं ये कहूंगा ऐसे व्यक्ति की आदत दूसरों की कमियां निकालने की, दूसरों की बुराई निकालने की, बस अपने अपने को आगे बढ़ाने की सोचने की पड़ जाती है। वो दूसरों के प्रति अच्छे आचार विचार और साथ ही व्यवहार में भी दिक्कतें खड़ी कर देता है। अब क्योंकि ये सज्जन यहाँ बैठे हुए हैं तो इनके लिए एक सावधानी हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर इन्होंने अपने आचार विचार और व्यवहार को दूसरे लोगों के प्रति बदला तो इनकी गृहस्थी पे चोट मार जाएगा एक झटके में। और गृहस्थी पे दूसरा चोट मारने का जो कारण इस टेवे में है वो आप जानते ही हैं कि शुक्र भी यहाँ पे नीच का मंदे हालात का पड़ा हुआ है, ये भी एक सच है। अब इसमें करना क्या चाहिए, तो सबसे पहले तो इस तरीके के हालात से बचाव के लिए अपनी सोच को पॉजिटिव रखें, नेगेटिव ना होने दें, दूसरों की बुराई ना करें, दूसरों को अपने से कमतर ना आके, साथ ही मंगल की मदद ले लें, क्योंकि मंगल और शुक्र का जो यहाँ पे बैठने का स्थान है चौथे दसवें में, यह भी टक्कर का होता है, दुश्मनी भरा होता है।
तो शुक्र के लिए यहाँ क्या मदद ली जाए? तो सिंपल सा है कि पोटेशियम परमैंगनेट, ये हमारी किताब में भी लिखा हुआ है, जो लाल दवाई बोली जाती है, पानी में अच्छी तरीके से घोल ली जाए और कम से कम तिरतालीस दिन लगातार या फिर हर दो चार दिन में रूटीन में पूरे साल, मैं तो कहता हूँ तिरतालीस दिन कंटिन्यू कर दीजिए। नहाते समय अपनी पेशाब की जगह को लाल दवाई से धोते रहिए। इस तरीके से मंगल की मदद शुक्र को मिल जाएगी, तो शुक्र को राहु और सूरज से <clears throat> थोड़ा बचाव हो जाएगा। फिर और बड़ी बात आती है, अगर संभव हो तो गोदान किया जा सकता है, गौ सेवा भी की जा सकती है, इस तरीके से भी बचाव हो जाएगा। साथ ही शुक्र खाना नंबर छह में हो, पत्नी को राज रानी की तरह रखें, पत्नी के विषय में नेगेटिव ना हो, पत्नी का ध्यान रखें, पत्नी के साथ घूमें फिरें, सैर सपाटा करें, घूमने फिरने जाएं, पिकनिक मनाएं, बाजार में खरीदारी करें। और वैसे भी एक बात जो मेरा प्रैक्टिकल है मैं आपको बता देता हूं, जो पति पत्नी दोनों मिलके अपने घर परिवार, अपने बच्चों या अपने बुजुर्गों की जरूरतों के लिए शॉपिंग वगैरह करते हैं, कभी-कभी बाहर खा पी के भी आते हैं जो उनकी पसंद का होता है, उससे भी शुक्र को बल मिलता है, क्योंकि इन सब चीजों से पत्नी खुश होती है। अगर पत्नी कामकाजी नहीं है तो घर में रहती है, हाउस वाइफ है, और हाउस वाइफ के लिए बाहर निकलना और वो भी अपने जीवन साथी के साथ बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। इस तरीके से भी हम इनके शुक्र को बचा सकते हैं, इस बात को समझिए। तो मंगल की सपोर्ट लें, साथ ही शुक्र को मैंने जैसे बोला राज रानी बना के रखें। तो शनि ग्यारह की सबसे पहले हिदायत हो गई, द्वार ना बदला जाए। अब शनि और बुध भी मिल रहे हैं, हम चाहें तो आम भी बांट सकते हैं। ये देखिए, तीन में बुध, ग्यारह में शनि, आमने सामने की दुकानों से लेके आम भी बांटे जा सकते हैं, नाक छेदन भी किया जा सकता है, बकरी का दान भी किया जा सकता है। लेकिन इससे भी बड़ा एक सूत्र है, इसको समझिएगा आप। एक और सूत्र यहाँ पे, ये उपाय आप लोगों के लिए शायद नया होगा लेकिन बहुत ज्यादा जेन्युइन है, मैं आपको ये भी बता देता हूँ कैसे। बुध की दृष्टि पे मंगल पे होने के कारण खराबी तो आ ही रही है। बुध शनि।